कहानी की सुरुवात में हम सोरेन नाम की एक आउल को देखते हैं जो अपनी छोटी बेहन इगलेंटी की साथ गार्डियन्स ओफ गहूल की कहानियों के कैरेक्टर बनकर खेल रहे होते हैं तब ही उनका एक और भाई क्लड उनसे कहता है कि चलो अब चलकर सो जाएं क्योंकि उसे ये कहानिया बकवास लगती है तब उन लोगों के डैड वहां आते हैं और क्लड से कहते हैं कि ये कहानिया उनकी संस्क्रीती और इतिहास का एक हिस्सा है इनसे वो बहुत कुछ सीख सकत पर कलट कहता है कि बार-बार वो एक ही कहानी के बारे में सुनकर पक चुका है पर सोरेन और इगलेंटी को ये कहानिया बहुत पसंद थी वो दोनुँ उन कहानियों पे विलीव करते थे और वो समझते थे कि गार्डियन्स सच में होते हैं उनकी मौमन सबको अब सोने को कहती ह सोरे निगलेंटी को बता रहा था कि अब तक की कहानी में गार्डियन्स प्योर वन से लड़ते हुए पिछड रहे हैं कहीं वो हार ना जाए पर फिर लाइज ओफ कील नाम के एक आउल ने उन सैतानी आउल्स के लीडर को मा डाला और एक बर फिर से गार्डियन्स की जीत हुई एक बर फिर से आउल्समराज को आजादी मिल जाती है और वो गार्डियन्स अपने घर वापस लोटा है जिसका नाम गहूल था पर लोग कहते हैं कि सैतानों का लीडर अब भी जिन्दा है और वो अपनी टूटी हुई चोच को छुपाने के लिए मीटल का एक मास्क पहनता है पर तभी सोरेन को रोकते हुए कलड कहता है कि वो ये बकवास कहानी उसे सुनाना बंद करे क्यूंकि ऐसा कुछ भी रियल नहीं हुआ था उनके डैड ने उने कहानिया सुना सुना कर उनका दिमाग खराब कर दिया है अगले दिन सोरेन और कलड को उसके डैड उडने की ट्रेनिंग दे रहे होते हैं कलड उड़कर दिखाता है और अपने डैड से कहता है कि वो सबसे अच्छा उड़ सकता है पर उसके डैड उससे कहते हैं कि वो अपने पंको की आवाज को थोड़ा कम करे उसकी आवाज सुनकर सिकार भाग सकते हैं कुछ देर उनके डैड उन दोनों को उड़ने की ट्रेनिंग देते हैं उसके बाद उने वहीं छोड़कर वो उनकी मॉम के साथ सिकार पे निकल जाते हैं कलड और सोरेन वापस अपने घोसले में आ जाते हैं जहां उनकी मेड मिसेस भी उसकी बहन इगलेंटे की देखबाल कर रही होती है सोरेन एक बर फिर से कलड को उड़ने की प्रैक्टिस करने को कहता है और वो अपने घोसले से बाहर आकर उड़ने की कोसिस करने लगते हैं पर उन दोनों का बैलेंस बिगरने की वज़ा से वो वहां से नीचे गिर जाते हैं वो दोनों बहुत डरने लगते हैं क्योंकि उन्हें उड़ना नहीं आता था और अब वो उपर अपने घोसले में भी नहीं जा सकते थे तभी अचानक से एक बड़ा सा रैट उन पर हमला करता है वो दोनों किसी तरह से एक दूसरे को बचाने की कोसिस करने लगते हैं तभी व गिल्फी नाम की एक आउल मिलती है जो उसे बताती है कि वो उसे डिजर्ट से उठा कर ले आए वो सारे आउल्स को लेकर पहाडों की एक गुफा तक ले आते हैं वो उन सबको अपना गुलाम बनाने वाले थे और कुछ को अपने प्योर वन सेना में सामिल करने वाले थे वहा पर तभी गिलफी और सोरेन उसका विरोध करते हैं और कहते हैं कि उन्हें उनके घर वापस जाने दे नैरा उन दोनों के पास आती है और उन दोनों को सामान उठाने वाले कैटेगरी में डाल देती है उसके बाद वो कलर्ड की तरफ बढ़ती है वो उससे कहती है कि तुम अपने भाई की तरफ सामान उठाने का काम करना पसंद करोगे या प्योर वन्स के बहादूर सिपाही बनना चाहोगे कलर्ड उनकी सेना में सामिल होने के लिए मान जाता है सोरेन और गिलफी को बाकी आउल्स के साथ कहीं और ले जाया जाता है उन्हें अपना चेहरा चांद की तरफ करके सो जाने को कहा जाता है गिलफी सोरेन से कहती है कि उन्हें नहीं सोना चाहिए क्योंकि उसके रेगिस्तान में भी कई बार ऐसे ही आउल्स ठक कर सो जाते हैं पर जब वो उटते हैं तो वो पहले की तरह नहीं रहते वो भूल जाते हैं कि वो कौन है वो दोनों बाकी आउल्स की तरह सिर्फ सोने का नाटक करते हैं और अगले सुबा जब सारे आउल्स उटते हैं तो वो पूरी तरह से गुलाम बन चुके थे वो सब उनके इसारों पे चलने लगते हैं सोरेन और गिल्फी भी नाटक करते हुए उनके साथ जाने लगते हैं उन सब को वहां के प्लेट ओरियम में लाया जाता है वहां नायरा सिपाही बनने वाले आउल्स को उड़ने की ट्रेनिंग दे रही थी ताकि वो एक अच्छे सिपाही बन सके उन सारे गुलाम आउल्स को एक पैलेट दिया जाता है जिसमें से उन सब को एक मेटल फ्लेक्स ढून कर निकालना था जिसे वो एक जगा कलेक्ट कर रहे थे वो सोरेन को एक फ्लेक्स देते हैं और उसे बाकिके फ्लेक्स के पास रखने को भेजते हैं उन फ्लेक्स की पावर का सोरेन पे बुरा असर पड़ रहा था वहाँ कुछ बैट्स थे जिन पर इन फ्लेक्स की पावर का कोई असर नहीं था और वही बैट्स उन फ्लेक्स को अपने पास रख रहे थे ये सब देखकर सोरिन को एक बात तो पता चल चुकी थी कि ये लोग कुछ बहुत बुरा करने वाले हैं वो गिलफी से कहता है कि उन्हें जल्दी से यहां से बाहर निकलना होगा आगे हम हाई टाइट्स को एक आउल से बात करते हुए देखते हैं वो कह रहा था कि बहुत सारे फ्लेक्स के इकट्टा हो जाने के बाद वो लोग अपने दुस्मनों के लिए एक जाल बिचाएंगे और फिर उन सबको अपना गुलाम बना लेंगे इधर ग्रिम्बल नाम का एक आउल जब सोरेन को वहां से बाहर जाने की बात करते हुए सुनता है तो वो उन दोनों को अपने साथ ले आता है वो उने एक अलग जगा पे ले आता है वो उनसे कहता है कि वो उन्हें उड़ना सिखाएगा ग्रिम्बल उन्हें बताता है कि प्योर वंस ने उसके राज़ पर हमला किया था और उसके परिवार को अपने साथ ले गया और उसे कहा गया था कि जब तक वो उनके लिए काम करता रहेगा वो उसके परिवार को कुछ नहीं करेगा पर अब उसे लगता है कि वो उनका साथ दे कर बहुत बड़ी गलती कर रहा है और वो उन्हें उड़ना से खाने लगता है इधर नायरा उन सिपाही बनने वाले सारे आउल्स का एक टेस्ट लेती है ताकि वो जान सके कि कौन उन में सबसे बेश्ट है उस टेस्ट में कलड सबसे आगे रहता है नायरा उसकी तारीफ करती है वो कलट से कहती है कि क्या तुम्हारा भाई सोरेन भी तुम्हारी तरह उड़ सकता है वो उसे अपने साथ लेकर सोरेन को समझाने जाती है कि वो भी उनके ग्रूप में सामिल हो जाए ग्रिमबल अभी भी सोरेन और गिलफी को उड़ना सिखा रहा होता है वो उनसे कहता है कि उन्हें अगर अपने घर जाना है तो उन्हें जल्दी से उनना सिखना होगा वो उन्हें बताता है कि उनका असली घर गहूल है पर वहाँ तक पहुँचने के लिए उन्हें पहले होले मेर समुद्र के टापू पे जाना होगा वहाँ एक पूराना जंगल में गहूल ट्री है जहां सच्चे और इमंदार आउल्स रहते हैं और उन्हें गार्डियन्स कहा जाता है पर तभी वहाँ नायरा और कलड आते हैं ग्रिम्बल सोरेन से तुरंत वहाँ से भाग जाने को कहता है नायरा उसे रोकने के लिए जाती है पर ग्रिम्बल उसे उन तक पहुँचने से रोकता है सोरेन और गिल्फी पहाल के किनारे तक पहुँच जाते हैं पर वो वहाँ से कूद कर उडने से डर रहे थे ग्रिम्बल तब तक नायरा को रोक के रखे हुए था वो कलट से भी सोरिन के साथ भाग जाने को कहता है पर वो उनके साथ जाने से मना कर देता है और तब तक नायरा भी ग्रिमबल के पंजों से छूट जाती है सोरिन और गिलफी वहाँ से कूद कर उड़ने लगते हैं नायरा उनका पीछा कर रही होती है ग्रिम बलब भी उसे रोकने की पूरी कोसिस कर रहा होता है पर बहुत जल नायरा उसे मार देती है वो दोनों एक पहाल के छोटे से दरार से होकर भाग जाते हैं सोरेन और गिलपी अब आजाद हो चुके थे वो दोनों बहुत खुशते क्योंकि अब वो उड़ सकते थे वो दोनों वहाँ से गाहूल की तरफ निकल जाते हैं इधर नायरा कलर्ड से कह रही होती है कि उसके पास आज भागने का अच्छा मौका था पर फिर भी वो उनके साथ नहीं गया वो जरूर प्योर वन्स का एक महान सिपाही बनेगा वो उससे कहती है कि वो उसके सिपाही बनने में उसकी मदद करेगी पर उसके बदले में वो उससे क्या दे सकता है क्योंकि उसका भाई तो वहाँ से भाग गया कलेट कहता है कि उसकी एक बहन है वो बहुत बादूर है, वो जरूर उनकी सेना में सामिल होकर एक महान सिपाई बनेगी, नैरे उसकी बहन को उसके पास लेकर आने को कहती है, सोरेन और गिल्फी उड़ते उड़ते थक चुके थे, उन्हें रास्ते में डिगर नाम का एक आउल मिलता है, गिल्फी उससे कहती ह कि उन्हें आज रात छुपने के लिए एक जगा चाहिए, क्योंकि वो लोग गाहूल की तरफ जा रहे हैं, वो उसे अपने घोसले में ले जाता है, तब ही वहाँ उसका दोश ट्विलाइट आता है, जिसने खाने के लिए मिसेस पी को पकड़ कर लाया होता है, वहाँ मिसे काम बनाने वाले हैं, ट्विलाइट और डिगर भी उन सब के साथ जाते हैं, मिसेस पी भी उनके साथ ही होती है, क्लड अपनी बहन एक लिंटे को भी लेकर हाई टाइटोस के पास आ जाता है, वो बहुत डर रही थी उसे देखकर, सोरेन और उसके लोग हैलो मेर समुदर के पास तक पहुँच चुके थे, वहाँ उने इकिड्ना नाम का एक पॉर्क्यूपाइन मिलता है, जो उनसे कहता है कि उसे पहले से ही पता था उनके बारे में, कि वो लोग आने वाले हैं, वो उन सब को गार्डियंस तक जाने का रास्ता बताता है, वो उनने उन सितारों का पीछा करने को कहता है, जिनका पीछा करते हुए वो गार्डियंस तक पहुँच सकते हैं, वो सब अपने सफर पे निकल जाते हैं, और लगतार उस दिसा में उड़ने लगते हैं, कुछ दिर बाद वो घने कोहरे में फस जाते हैं, उन्हें उड़ने में परिशानी हो रही और तभी डिगर के पंक जम जाते हैं, वो गिरने लगता है, सोरेन उसे बचाने के लिए उसके पीछे जाता है, पर तभी उसे एक गार्डियंस आउल दिखाई देता है, जो डिगर को गिरने से बचा लेता है, और एक उसे अपने पीछे आने को कहता है, वो उन सब को लेक विखने के सेर्ग गहूल में आते हैं सोरेन गाडिएन सिर्ट कींग को सारी बात बताता है कि कैसे प्योरवन सारे आॉल्स को गुलाम मना कर अपनी सेना तैयार करा है और वो बहुत जल्द गहूल पे हामला करने वाले हैं गाडियन किंग अपने सिपाई एलेमोर को जाकर पता करने को कहता है कि क्या उनकी बात सच है एलेमोर अपने साथ कुछ सिपाही लेकर निकल जाता है प्योर वन का पता करने सोरिन को गहूल में आकर बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि वहां के हर राउल को उसके काबिलियत के हिसाब से काम दिया जाता है वो वहां गार्डियन्स बनने के ट्रेनिंग भी लेता है इधर हाई टाइटोस अपने सैनिकों को बता रहा होता है कि वो लोग प्योर वन्स हैं और वो सबसे ताकतवर हैं और इस दुनिया में हमेशा ताकतवर ही राज करते हैं वो उन्हें बताता है कि कई साल पहले एक कायराउल लाइज ओफ किल ने उसके राज को हलपना चाहा और उस पे हमला किया और इसलिए उसे अपनी चोट को छुपाने के लिए मेटल का मस्क पहनना पड़ता है पर अब वक्त आ गया है कि वो गहल्स पे हमला करके वो सब हासिल करे जो कभी उसका था और सारी दुनिया पे सिर्फ प्योर वंस का राज हो वहाँ कलड के साथ इगलेंटे भी थी वो उसे कह रहे थी कि उसे घर जाना है क्योंकि उसे यहाँ ठीक नहीं लग रहा है पर कलड उसे सुला कर बाकी आउल्स के साथ उनका गुलाम बना दिता है गार्डियन्स का एक आउल सोरिन को उडने का सही अंदाज बताता है वो उसे हावा को महसूस कने को कहता है और उसके बाहाओ के साथ उसे उडने की कोसिस कने को कहता है सोरिन को उसकी बाते समझ आ रही थी वो हावा के बाहाओ के साथ उडने लगता है और उसमें वो इतना खो जाता है कि वो पानी में गिनने वाला होता है पर सही समय पे वो गार्डियन उसे बचा लेता है उसके बाद वो गार्डियन उसे लेकर अपने घर आ जाता है एलमेर अपने सिपाईयों के साथ प्योर वन्स के इलाके तक पहुंच चुका था वो सब छुपते हुए कुछ सिपाई पे हमला करते हैं पर ये सब उन्हें फसाने के लिए एक ट्रैप था वो सब पकड़े जाते हैं इधर सोरेन उस गार्डियन के साथ उसके घर में था वहाँ उसका साइन देखकर उसे पता चलता है कि वो गार्डियन लाइज ओफ कील है जो उसका सबसे फेवरेट गार्डियन था सोरेन उससे पूछता है कि उन्होंने अपना नाम क्यों छुपा कर रखा हुआ है तब वो कहता है कि लड़ाई हमें साथ तबाही लाती है उस लड़ाई में उसने अपना बहुत कुछ खोया इसलिए तब से वो लड़ाई छोड़कर एक लेखक बन गया और तब ही एलेमोर वहाँ वापस आ जाता है वो अपने साथ दो घायल आउल को भी लेकर आये था सोरेन जाकर देखता है वहाँ उसकी बहन इगलेंटे थी जो कि अब पूरी तरह से गुलाम बन चुकी थी वहाँ के डॉक्टर उसे ठीक करने के लिए अपने साथ लेकर चले जाते हैं एलेमेर सब को बताता है कि सोरेन की बात बिल्कुल सही थी वहाँ बहुत से प्यूर वंस हमला करने की तयार ही कर रहे है गार्डियन्स केंग सब को लड़ाई के लिए तयार होने को कहता है क्योंकि वो लोग उन पे हमला करने जाएंगे सोरेन लीज से कहता है कि वो भी उसके साथ आना चाता है पर वो उससे कहता है कि वो यहीं रहकर अपने बहन का अच्छे से देख बाल करे और सारे गार्डियन्स की फूर्स प्योर वंस पे हमला करने के लिए निकल जाते है सोरेन वहीं अपनी बहन के पास ही रुखता है वो गार्डियन्स वहाँ पहुँचकर एक एक करके सारे टाइटोस को मानने लगते है औरिधर एक लेंटे को तब तक होस आ जाता है वो सोरेन्स से कहती है कि कलड नहीं उसे वहाँ गुलाम मनाया था और उसी ने उसे अलमेर को यहाँ लाने के लिए दिया था सोरेन्स समझ जाता है कि अलमेर भी उनके साथ मिला हुआ है और ये सब गार्डियन्स को फसाने का उनका प्लैन है वो तुनत उन्हें बचाने के लिए वहाँ से निकल जाता है उसके साथ गिलफी डिगर और ट्वैलाइड भी थे इधर सारे गार्डियन्स को वो उस मेटल फ्लेक्स की मदद से कैद कर लेते हैं क्योंकि वो सारे फ्लेक्स की पावर को जھیल नहीं पा रहे थे नायरा वहाँ के सारे बैट्स को उन्हें माने के लिए भेज़ दिया है क्योंकि उन बैट्स पे उस फ्लेक्स का कोई असर नहीं होता था और उसके बाद हाई टाइटोस दोके से अलमेर को भी मार देता है सोरेन भी अब तक वहाँ पहुंच गया था पर वो चाकर भी कुछ नहीं कर सकता था तब ही उसे पास के जंगल में लगे हुई आग दिखाई देती है और उसे एक आइडिया आता है वो वहाँ के लैम्प को अपने पंजो में ले लेता है और वहाँ जल रही आग में कूच जाता है और उस लैम्प को आग के बीच में से जला कर बहार आता है और उस जलते हुए लैम्प को उस मेटल फ्लेक्स में डाल देता है जिसकी वज़ा से वो बंद हो जाता है और सारे गार्डियंस आजाद हो जाते हैं वो सब मिलकर प्योरवन से लड़ने लगते हैं वो सारे गार्डियंस उन पर भारी पड़ रहे थे तब ही सोरेन देखता है कि कलड भी लड़ने आ रहा है वो उसे रोकने जाता है पर कलड उस पे हमला कर देता है और उसे जंगल की आग की तरफ फेक देता है सोरिन उसे समझाने की कोसिस कर रहा था कि वो गलत लोगों का साथ दे रहा है पर कलड उसे कहता है कि वो उसकी तरह कमजोरों की जिंदगी नहीं जी सकता वो सोरेन पे हमला करके उसे आग में गिरानी की कोसिस करने लगता है पर इसमें वो खुद अपने हाथों से ही आग में गिर कर मारा जाता है सोरेन अपनी तरफ से आखरी वक्त तक उसे बचानी की कोसिस करता है पर वो उसे बचा नहीं पाता है इधर लीज ओफ कील सिधा हाई टैटोस के पास पहुंचता है और उसे लड़ने लगता है लीज उसे एक बर फिर से हरा देता है पर टैटोस को बचाने नायरा भी आ जाती है और वो दोनों मिलकर लाइस पे भारी पढ़ रहे थे टैटोस उसे माने ही वाला होता है कि सोरेन अपने साथ एक जलती हुई लकड़ी लेकर आता है और उसे बचा लेता है टैटोस सोरेन को माने के लिए उसकी योड जपटता है पर उस जलती हुई लकड़ी के मदद से सोरेन उसे मार देता है ये देखकर नायरा अपने बचे हुए सिपाईयों के लेकर वहाँ से भाग जाती है और एक पर फिर से गार्डियन्स की जीत होती है उसके बाद सारे गार्डियन्स लोटकर गहूल आ जाते हैं सोरिन के मॉम डैड भी वहाँ पहुंच चुके थे उन्हें सोरिन की बहुत अजिए कर द द की जिए बच्प्चिए नायरा अजिए झालर खेवाटियन्स लोटकर बाखेड्यो बालबीच की जीता की मॉमुमुमूशच बेलबीच की जीता रड़कर प्सक्तर थे रूलब चान की जीता जीता जीता